नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। आज हम बड़े ही खास इशू के बारे में बात करने वाले हैं। मैक्सिमम जो रेनो के व्हीकल्स हैं, रेनॉल्ट भी हम बोल देते हैं तो देसी भाषा में, उन सारी गाड़ियों में मैक्सिमम क्या होता है कि कई बार एक लाइट आ जाती है ऑरेंज कलर की, ठीक है। तो उसको लेके बहुत सारे मिसकंसेप्शंस हैं और वो मिसकंसेप्शंस क्यों हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, उसका रीज़न क्या है, कैसे वो तैयार होना शुरू हुए, वो एक्चुअल में है क्या, पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। देखिए अभी मेरा इग्निशन ऑफ है, अभी इग्निशन ऑन करूंगा मैं। तो इग्निशन ऑन करने के बाद में सारी लाइटें आई, सारी जानी चाहिए। जाने के बाद में भी एक लाइट यहाँ पे ये रह जा रही है और ये है इलेक्ट्रिकल माल फंक्शन लाइट। बहुत सारे लोग इसको मिसकंसेप्ट करते हैं एक्सीलेटर पेडल की लाइट के लिए, क्योंकि उसका कारण ये है, आपने जितनी भी अभी तक यूट्यूब पे वीडियो देखी है और जितने भी जो चैनल हैं जो क्विड को लेके बनाए गए थे, उन सारे चैनल्स ने ये लाइट बताई है आपको एक्सीलेटर पेडल की लाइट, पर ये बिल्कुल गलत है। सिर्फ एक्सीलेटर पेडल की लाइट नहीं है ये। अब यार आपका कॉमन सेंस यहाँ पे यूज करना चाहिए कि खाली एक एक्सीलेटर पेडल के लिए ही कोई गाड़ी में एक एक्स्ट्रा लाइट क्यों दी जाएगी, है ना। सबसे बड़ी चीज तो ये हो गई। अब हुआ ऐसा कि लोग क्विड खरीदा लोगों ने और यूट्यूब पे उन्होंने चैनल भी बनाया, चैनल बना के अच्छे खासे सब्सक्राइबर भी कमाए। और <laughs> ये जो लाइट थी, हालांकि इशू क्विड में स्पेशली जब क्विड लॉन्च हुई थी उसके बाद में जो इशू आया था वो आया था एक्सीलेटर पेडल के कारण, ये वाला जो लाइट आया था। बट ये एक्चुअल में एक्सीलेटर पेडल का लाइट है ही नहीं। अब उन लोगों का क्या हुआ कि वो कंपनी में गए, नॉलेज उनको कुछ गाड़ी का था नहीं, अब जो समझ में आया वो डाल दिया यूट्यूब पे और ये फैल गई, मतलब वायरल हो गया और सब लोग ये समझने लगे कि ये लाइट जो होती है एक्सीलेटर पेडल की लाइट होती है, उसको ठीक कर लेंगे तो ये चली जाएगी। और जाती भी है लोगों की, है ना, क्योंकि मैक्सिमम क्विड में एक्सीलेटर पेडल का ही प्रॉब्लम आता है। उसी के रिलेटेड मैंने पहली वीडियो भी बनाई थी, तो उसके बाद में <laughs> मैं, मैं भी यूट्यूब पे उसी वीडियो से आया हूँ। तो मुद्दे पे आते हैं और सर मुद्दा ये है कि सबसे पहली चीज़ तो आपको बता दूं कि ये खाली एक्सीलेटर पेडल की लाइट नहीं है, ये इलेक्ट्रिकल माल फंक्शन की लाइट है। और इलेक्ट्रिकल माल फंक्शन कहने का मेरा मतलब ये है कि लोगों ने ये भी बताया आपको कि हाँ सर ये इलेक्ट्रिकल माल फंक्शन की लाइट है और कुछ भी इलेक्ट्रिकल फॉल्ट होता है आपकी गाड़ी में तो ये लाइट आ जाएगी। ये धारणा भी बिल्कुल गलत है। अब मान लो कि आपकी हेडलाइट काम नहीं कर रही है, तब ये लाइट नहीं आएगी, ठीक है। टेल लाइट काम नहीं कर रही है तब ये लाइट नहीं आएगी, ब्लोअर मोटर काम नहीं कर रही है तब ये लाइट नहीं आएगी, ठीक है। तो मतलब कहने का ये है कि इलेक्ट्रिकल चीजें तो बहुत है मेरी गाड़ी में, अब सबके कारण तो ये लाइट नहीं आ सकती ना, है ना। तो कुछ तो इसमें अलग होगा कि स्पेशल ये क्यों दी गई। अब रेडिगो है हमारी, रेडिगो में आ, सेम इंजन है, डिट्टो इंजन है, कॉपी पेस्ट है एकदम क्विड का, दोनों का सेम, मतलब B zero eight W D ऐसा कुछ करके नंबर है, तो सेम इंजन दोनों गाड़ियों में है। उसमें एक्स्ट्रा लाइट नहीं दी गई है, खाली रेनो के व्हीकल्स में ये ऑरेंज कलर का ऐसे सिंबल आता है, ठीक है।
अब ये सिंबल भी दो तरह का रहता है। अभी तो ये ऑरेंज कलर का है, क्योंकि मैंने क्रिएट किया है अभी अपनी गाड़ी में, इसलिए आपको ये ऑरेंज कलर का दिखाई दे रहा है। कुछ टाइम बाद ये रेड कलर का हो जाएगा, ठीक है? तो रेड कलर का और ऑरेंज कलर का दो तरह का ये सिंबल आता है। इसका आने का कारण सर सिंपल है, आपकी गाड़ी में वो इलेक्ट्रिकल पार्ट्स जो डायरेक्टली आपकी गाड़ी के साथ में जुड़े हैं, गाड़ी मीन्स टू से आपके इंजन के साथ में जुड़े हैं, गाड़ी को स्टार्ट करने में जुड़े हैं या फिर उसकी फंक्शनिंग, स्मूथ फंक्शनिंग में जुड़े हैं, उन इलेक्ट्रिक पार्ट्स की वजह से ये लाइट आती है। अब मैं कहूँ कौन से कौन से पार्ट हैं, तो सबसे पहला चीज तो आपका हो गया फ्यूल, ठीक है। अगर फ्यूल सिस्टम से रिलेटेड अगर कोई इलेक्ट्रिकल माल फंक्शन क्रिएट होता है तब ये लाइट आपके सिस्टम में आएगी। आ, उसको दिखाने के लिए मैं आपको बता भी देता हूँ, आप अपनी गाड़ी में जाना, फ्यूल पंप की रिले निकालना, रिले निकालने के बाद में आप इग्निशन ऑन करेंगे तो ये लाइट आ जाएगी, ठीक है। वो एक सबूत रहेगा आपके लिए। दूसरा, ये लाइट तब आती है जब गाड़ी में जितने भी आपके सेंसर लग रखे हैं। सेंसर मैं अगर बोलूं तो जितने भी सेंसर, स्पेशली अगर यहाँ पे बात की जाए तो टीडीसी सेंसर, जिसको हम क्रैंक सेंसर भी बोलते हैं, ठीक है, top dead top dead centre जो होता है पिस्टन का, उसका सेंसर, उसको क्रैंक सेंसर भी बोलते हैं हम लोग। एक वो सेंसर हो गया आपका। दूसरा आपका इंटेक मैनिफोल्ड जो एयर प्रेशर सेंसर है, वो सेंसर हो गया, उसकी वजह से भी आएगी। एक्सीलेटर पेडल जिसको हम बोल देते हैं, हालाँकि एक्चुअल में होता है वो app sensor, APP, accelerator pedal position sensor, उसमें अगर कुछ दिक्कत है तब भी ये लाइट आएगी। दूसरा, अगर आपका जो थ्रोटल बॉडी है, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी है, उसमें अगर कोई माल फंक्शन है इलेक्ट्रिकल, तब भी ये लाइट आएगी। प्लस अगर आपका जो कूलेंट टेम्परेचर सेंसर है उसमें कुछ खराबी आती है तब भी ये लाइट आएगी। इंजन जो आपका ऑयल प्रेशर सेंसर है उसकी वजह से भी ये लाइट आएगी। अब बात करते हैं कि अगर ये ही लाइट देनी थी तो चेक इंजन लाइट क्यों आती है भाई मेरी, जो बगल में लग रखी है, ठीक है, ये चेक इंजन लाइट तो थी ऑलरेडी, तो इसको देने का क्या जरूरत था? तो ये जानने के लिए आपको समझना पड़ेगा कैन सिस्टम, ठीक है। हमारी गाड़ी में दो लाइन हमेशा चलती रहती हैं, CAN high and CAN low, communication lines बोलते हैं उनको। उनके बारे में एक अलग दिन मैं चर्चा करूंगा उसके बारे में। तो उस दोनों कैन लाइन का सीधा सीधा मकसद होता है जितने भी हमारे इलेक्ट्रिकल पार्ट्स लग रखे हैं, स्पेशली जितने भी मॉड्यूल लग रखे हैं गाड़ी में, बीसीएम हो गया, बॉडी कंट्रोल मॉड्यूल हो गया, आपका एयरबैग का मॉड्यूल हो गया, ठीक है, आपका ईसीएम हो गया, जितने भी मॉड्यूल आपकी गाड़ी में लग रखे हैं, ईपीएस सेंसर हो गया, मतलब इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग जो है उसका सेंसर हो गया, वो सारे मॉड्यूल में से होके गुजरती है कैन लाइन, और वो ढाई वोल्ट पे काम करती है, 2.5 वोल्ट्स पे दो लाइन रहती हैं। उनका कलर भी मैं आपको बताऊंगा, हर चीज बताऊंगा कैन सिस्टम के बारे में, कैन सिस्टम होता क्या है और वो कैसे फंक्शन करता है, उसके बारे में एक अलग दिन चर्चा करेंगे। तो कैन सिस्टम में अगर कहीं पे कैन में लिंक कट गया है अगर, तब भी ये आपकी लाइट आएगी हंड्रेड परसेंट, ठीक है।
अब आपको कंफर्म कैसे करना है कि ये लाइट मेरी किस वजह से आई है। तो एक्सीलेटर पेडल की वजह से अगर ये लाइट आई है आपकी गाड़ी में, तब तो आपको एक्सीलेटर आप प्रेस करेंगे, प्रेस करने पे जैसे मतलब अच्छे से प्रेस करेंगे तब ये बीच में जाएगी, फिर दोबारा आ जाएगी, या फिर उसको ऊपर हल्का सा उठा के रखेंगे तब भी ये आएगी और चली जाएगी। कहने का मतलब ये है, कोई भी अगर आपकी गाड़ी में सेंसर लगा है, उस सेंसर में अगर जो आउटपुट है वो ईसीयू को सही से नहीं मिल पा रही है। अब जो एक्सीलेटर पेडल पोजीशन सेंसर आपका होता है, मतलब जो एक्सीलेटर पेडल होता है, उसमें आप देखेंगे छह वायर मिलेंगे आपको, सिक्स वायर्स मिलेंगे। वो सिक्स वायर इसलिए होती हैं, वहां पे दो सेंसर लगे रहते हैं, ठीक है, डबल सेंसर है वहां पे। तो तीन, एक तीन सेंसर, मतलब एक सेंसर की तीन वायर अलग हैं और दूसरे सेंसर की तीन वायर अलग हैं। अब उनमें एक आउटपुट की रहती है, एक वोल्टेज की रहती है और एक ग्राउंड की वायर रहती है, ठीक है। तो दो वायर आउटपुट की होगी, दो वायर ग्राउंड की हो गई और दो वायर जो है आपकी वोल्टेज की हो गई, ठीक है। तो उन तीनों वायर में से अगर आउटपुट वायर में अगर सिग्नल सही से नहीं जा रहा है, ईसीयू डिटेक्ट कर रहा है कि ऐप सेंसर जो वन, वन है उसका वोल्टेज कुछ अलग आ रहा है, दूसरे वाले का कुछ अलग आ रहा है, तो आपका माल फंक्शन यहाँ पे आना शुरू हो जाएगा। फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, अगर आउटपुट बिल्कुल जीरो है, let us suppose अगर एक्सीलेटर पेडल पोजीशन सेंसर की बात करें, तो अगर वहां से आउटपुट बिल्कुल जीरो है तब भी ये लाइट आएगी। मींस टू से कि अगर आपकी वायर कहीं से कट गई है, चूहे ने काट दी है, चाहे तो एक्सीलेटर पेडल पोजीशन सेंसर के पास में काट दी है, या फिर उसका कोई जो पिन है, आपको पिन्स दिखाई थी मैंने जब एक्सीलेटर पेडल खोला था, उस पिन में से कोई एक पिन हट गई है, तब भी ये लाइट आएगी। क्योंकि ईसीयू को, ईसीएम जिसको बोल देते हैं, ईसीयू भी बोल देते हैं, उसको पूरी वोल्टेज की आउटपुट सप्लाई वहां तक पहुंचेगी ही नहीं और वो बोलेगा भैया मुझे पता नहीं चल रहा है क्या हो रहा है गाड़ी में, तो वो आपको इलेक्ट्रिकल माल फंक्शन की लाइट यहाँ पे ला देगा, शो कर देगा। दूसरा जो आपकी थ्रोटल बॉडी है, थ्रोटल बॉडी में भी आप देखेंगे छह वायर हैं। तो थ्रोटल बॉडी और आपका जो एक्सीलेटर पेडल पोजीशन सेंसर है, दोनों में छह छह वायर रहती हैं, पर इसका मतलब ये नहीं है कि एक्सीलेटर पेडल से सीधी वायर वहां पे थ्रोटल बॉडी में जा रही है, नहीं। एक्सीलेटर पेडल पोजीशन सेंसर की छह से छह वायर जो है वो सारी रिलेटेड रहती है ईसीयू के साथ में, सारी वहीं जाती है, छह की छह वायर्स वहीं जाएंगी और आपका जो थ्रोटल बॉडी है, थ्रोटल बॉडी से भी छह की छह वायर जो है ईसीयू को जाएंगी। ईसीयू जो है वो वोल्टेज प्राप्त करेगा आपके एक्सीलेटर पेडल पोजीशन सेंसर से और उसके हिसाब से आपकी थ्रोटल बॉडी को इंस्ट्रक्ट करेगा कि आप भैया इतना ओपन हो जाओ या फिर इतना क्लोज हो जाओ, ठीक है। तो अगर इस पूरे सर्किट में ही कहीं पे अगर फॉल्ट आता है, कहीं पे भी अगर लिंक टूटता है, तब आपका ये एक्सीलेटर पेडल पोजीशन सेंसर की जिसको लाइट हम बोल देते हैं, जो कि एक्चुअल में माल फंक्शन लाइट है इलेक्ट्रिकल की, ये आपकी आना शुरू हो जाएगी। अब कई बार ये रेड हो जाती है, तो अगर तो ये रेड हो गई है आपकी, तो कंपनी आपको इंस्ट्रक्ट करती है कि गाड़ी आप रोक दीजिए, उसको मत चलाइए। कुछ लोगों की शिकायत बीच में आई थी कि एक्सीलेटर पेडल जो है उसको मतलब रिपेयर करने की कोशिश की गई थी कि उसके बाद में आपका क्या हुआ था, पेडल बिल्कुल काम करना बंद कर गया था और गाड़ी आपकी एक सर्टेन आरपीएम पे, वो एक्चुअल में 2000 आरपीएम होता है, उस आरपीएम पे वर्क करना शुरू कर देती है।
वो होता है लिम्प मोड। उसका मैं आपको एक अलग वीडियो बना के दूँगा कि लिम्प मोड एक्चुअल में क्या होता है, उसका क्या रीजन रहता है और क्यों ऐसा होता है, उसका कारण क्या होता है पूरा। पर सिर्फ़ अगर इस लाइट की बात करें, अगर अकेली ये आ रही है तब आपको दो जगह में सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। वो है आपका पहला एक्सीलेटर पेडल पोजीशन सेंसर, मतलब एक्सीलेटर पेडल, और दूसरा आपका जो इलेक्ट्रॉनिकल थ्रोटल थ्रोटल बॉडी है उस पर ध्यान देना है, और आपका फ्यूल सिस्टम, फ्यूल इंजेक्टर की कहीं से वायर कटी होगी या फ्यूल पंप के पास में कहीं वायर कटी होगी या फिर आपकी जो फ्यूल पंप की रिले है वो आपकी चली गई होगी, ठीक है। तो दो चीजों पे खास ध्यान देना है। तीसरी चीज जिस पे खास ध्यान देना है वो है आपका जो इंटेक मैनिफोल्ड के ऊपर में सेंसर लग रखा है, इंटेक मैनिफोल्ड, उसके बारे में भी मैं बात करूँगा कि वो उसमें कितनी वायर्स हैं और उनका काम क्या-क्या होता है। उसका दो ही काम है मेन, आपको मैं मोटा-मोटा बता भी देता हूँ। उसका मेन काम एक तो ये है जो आपका एयर है उस एयर के टेम्परेचर को नापना प्लस उसके प्रेशर को नापना, कितने प्रेशर में अंदर वो जा रही है, ठीक है। दो ही काम है उसके। अगर उसकी कहीं वायर कटी है तब भी ये आपकी लाइट जो है आना शुरू हो जाएगी। पर इसके साथ में अगर एक्स्ट्रा लाइट्स आ रही हैं, let us suppose अगर कूलेंट टेम्परेचर सेंसर की लाइट भी साथ में आ रही है, तब आपको ध्यान देना है अलग चीज पे, फिर आपको एक्सीलेटर पेडल पे ध्यान नहीं देना है मेनली, ठीक है। पहले आप देख लेंगे तो अच्छी बात है। मैं आपको चेक करना बताऊँगा कि पेडल पोजीशन सेंसर जो है उसकी वायरिंग कैसे चेक की जाती है, कितनी वोल्टेज वहाँ पे आनी चाहिए, आउटपुट कितना होना चाहिए, ठीक है, वो सारा चीज समझाऊँगा आपको डिटेल में वीडियो में। पर आज जो बात कर रहे हैं वो बात सिर्फ अकेली जब ये आती है तब, ठीक है। साथ में बहुत सारी लाइटें आएँगी तब भी मैं बता दूँगा कि कैसे कैसे क्या क्या चीज खराब होने से कौन सी कौन सी लाइट साथ में इसके आती है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही था। आपको मेनली यही जानना है कि खाली ये एक्सीलेटर पेडल पोजीशन सेंसर की लाइट नहीं होती है। फ्यूल सिस्टम में अगर कोई खराबी है तब भी ये लाइट ब्लिंक करती है। इलेक्ट्रिकल माल फंक्शन जरूरी नहीं है कि आपका हेडलाइट खराब हो जाएगा तब भी आ जाएगी, ऐसा नहीं होने वाला। हाँ, क्लस्टर मीटर में अगर आपके कोई दिक्कत आ रखी है यहाँ पे, क्योंकि इसी में इंटीग्रेटेड है आपका बॉडी कंट्रोल मॉड्यूल, इसी में लगा पड़ा है, तो अगर इसमें कोई प्रॉब्लम है तब इसमें आ सकती है दिक्कत, यहाँ पे तब ये लाइट ब्लिंक हो सकती है। पर आप ये समझ के चलो कि ऐसा नहीं है कि पूरी वायरिंग में आपकी कहीं भी कट जाएगी तब ये लाइट आना शुरू हो जाएगी, नहीं। अगर कैन सिस्टम में कुछ कटिंग होती है तब जरूर ये आएगी, उसमें कोई दो राय नहीं है। तो आशा करता हूँ छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।